हम अपने कपड़ों को धोने के बाद उन्हें बाहर सूखने के लिए लटका देते हैं। क्या आपने कभी लंबे समय तक पानी का एक गिलास बाहर छोड़ा है? हम देखते हैं कि पानी की मात्रा कुछ समय बाद कम हो जाती है। हम यह भी देखते हैं कि कुछ समय बाद हमारे कपड़े जो बाहर लटकाए गए हैं, वह सूख गए हैं। ये कपड़े कैसे सूख जाते हैं? गिलास में पानी का स्तर कम क्यों हो जाता है? हमने पढ़ा है कि एक द्रव क्वथनांक पर गैस में बदल जाता है। प्रत्येक मामले में कपड़े बाहर लटकाना या गिलास में पानी बाहर छोड़ना, पानी अपने क्वथनांक तक गर्म नहीं किया गया था। लेकिन हम यह भी जानते हैं कि पानी दोनों मामलों में अपनी वाष्प अवस्था में बदल जाता है। इसका कारण वाष्पीकरण नामक एक प्रक्रिया है। क्वथनांक से नीचे किसी भी तापमान पर द्रव के वाष्प में परिवर्तन की घटना को वाष्पीकरण कहा जाता है। वाष्पीकरण कई द्रवों में देखा जाता है। लेकिन वाष्पीकरण होता कैसे है? हम जानते हैं कि पदार्थ के कण हमेशा गतिशील रहते हैं और कभी भी रुकते नहीं हैं। द्रव पदार्थ के मामले में सतह पर कणों का एक छोटा सा अंश अधिक गतिज ऊर्जा होने के कारण अन्य कणों के आकर्षण बल से मुक्त हो जाता है और हवा में चला जाता है। यही वाष्पीकरण है। क्या आप निम्नलिखित प्रश्न का उत्तर दे सकते हैं? वाष्पीकरण क्या है और वाष्पीकरण कैसे होता है? दो मिनट का समय लें और यह अपनी कॉपी में लिख लें। वाष्पीकरण को और समझने के लिए आइए एक क्रियाकलाप करते हैं। हम बीकरों में पानी रखते हैं और कुछ देर पानी का वाष्पीकरण होने देते हैं। हम तीन केस देखेंगे। पहले केस में हम बीकर को एक डब्बे के अंदर रख देते हैं। दूसरे केस में हम बीकर को एक कमरे में रख देते हैं और तीसरे केस में हम बीकर को बाहर खुले में रख देते हैं। तीनों बीकरों में पानी की सतह पर वाष्पीकरण होगा, जिसकी वजह से पानी का स्तर कम होने लगेगा।
हम कुछ देर तक तीनों बीकरों का निरीक्षण करते हैं और यह नोट कर लेते हैं कि बीकर में पानी का स्तर किस दर से गिर रहा है। क्या तीनों बीकरों में पानी का स्तर बराबर गिरने में बराबर समय लगेगा? आइए देखते हैं। पहले केस में हम देखते हैं कि पानी का स्तर गिरने में सबसे ज़्यादा समय लगा है। दूसरे केस में हम देखते हैं कि पानी का स्तर गिरने में थोड़ा कम समय लगा है। और तीसरे केस में हम देखते हैं कि पानी का स्तर गिरने में सबसे कम समय लगा है। तीनों केस में पानी की समान मात्रा के वाष्पीकरण के लिए अलग-अलग समय क्यों आवश्यक है? क्या आप उन कारकों के बारे में सोच सकते हैं जो तीनों केस में वाष्पीकरण की दर को प्रभावित करते हैं? आइए देखते हैं। आइए हम उन कारकों को देखें जो वाष्पीकरण को प्रभावित करते हैं। सतह क्षेत्र। वाष्पीकरण सतह पर होता है। सतह का क्षेत्र जितना ज़्यादा होगा, द्रव के उतने ही ज़्यादा कण सतह से निकल सकते हैं। नतीजन, सतह क्षेत्र जितना अधिक होता है, वाष्पीकरण की दर उतनी ही अधिक होती है। तापमान। वाष्पीकरण के लिए कणों को सतह से निकल पाने के लिए गतिज ऊर्जा की आवश्यकता होती है। हम जानते हैं कि उच्च तापमान पर कणों की गतिज ऊर्जा अधिक होती है। इसलिए जितना उच्च तापमान, उतना ही उच्च वाष्पीकरण की दर होती है। आर्द्रता। हवा में मौजूद जलवाष्प की मात्रा को आर्द्रता कहते हैं। उच्च आर्द्रता का मतलब है कि हवा में जल वाष्प कणों की संख्या अधिक है। वायु केवल सीमित मात्रा में जलवाष्प धारण कर सकती है। नतीजन, जितनी ही उच्च आर्द्रता, उतना ही कम जगह जल वाष्प के कणों के लिए उपलब्ध होती है। इसलिए आर्द्रता बढ़ने पे वाष्पीकरण की दर कम हो जाती है।
हवा की गति। जब हवा चल रही होती है तो वाष्पित जल वाष्प चलती हवा की वजह से दूर हो जाता है। नतीजन द्रव सतह के तत्काल परिवेश में अधिक स्थान उपलब्ध होता है। इसलिए जितनी उच्च हवा की गति, उतना ही उच्च वाष्पीकरण की दर होती है। क्या आप निम्नलिखित प्रश्न का उत्तर दे सकते हैं? किस कारक पर वाष्पीकरण निर्भर करता है? यह कारक वाष्पीकरण को कैसे प्रभावित करते हैं? दो मिनट का समय लें और यह अपनी कॉपी में लिख लें। हमने पढ़ा है कि वाष्पीकरण तरल पदार्थों की सतह से निकलने वाले कणों के कारण होता है। निकलने के लिए कणों को अतिरिक्त ऊर्जा की आवश्यकता होती है। यह ऊर्जा आसपास से आती है। चूँकि ऊर्जा चारों ओर से कणों द्वारा ली जाती है, इसलिए वातावरण ठंडा हो जाता है। जब हम धूप में चलते हैं या खेलते हैं तो गर्म महसूस करते हैं। उसके बाद जब हम पानी से अपना चेहरा धोते हैं तो हमें ठंडा महसूस होता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वाष्पित होने वाला पानी हमारे चेहरे से आवश्यक ऊर्जा को अवशोषित कर लेता है। आपको याद होगा, ये वही ऊर्जा है जिसको हम वाष्पीकरण की गुप्त ऊर्जा कहते हैं। इस ऊर्जा के लेन देन के परिणाम स्वरूप हमारा चेहरा ठंडा हो जाता है। इसलिए हम निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि वाष्पीकरण से शीतलता होती है। यही वजह है कि हमको गर्मी लगने पर पसीना आता है। प्रकृति ने हमको पसीना निकलने की क्षमता इसलिए दी है जिससे हम उसके वाष्पीकरण से गर्मी में आरामदायक महसूस कर पाएँ। क्या आप निम्नलिखित प्रश्न का उत्तर दे सकते हैं? वाष्पीकरण से शीतलता कैसे होती है? दो मिनट का समय लें और यह अपनी कॉपी में लिख लें।
अब इन क्लास एक्सरसाइज करेंगे अपनी अवंती वर्कबुक के एक्सरसाइज 9C1.4 में क्वेश्चन नंबर टू, फोर, नाइन और टेन हल करें। हमने इस पाठ में जो जो पढ़ा, आइए उसको दोहरा लेते हैं। हमने सबसे पहले पदार्थ के बारे में पढ़ा और हमने देखा कि पदार्थ का द्रव्यमान होता है और वह स्थान घेरता है। उसके बाद हमने पदार्थ की भौतिक प्रकृति की चर्चा की थी, जहाँ हमने देखा था कि पदार्थ कणों से बने होते हैं, पदार्थ के कण निरंतर गतिशील रहते हैं, पदार्थ के कणों में गतिज ऊर्जा होती है, पदार्थ के कण विसरित हो सकते हैं और पदार्थ के कणों के बीच आकर्षण होता है। इसके बाद हमने पदार्थ की अवस्थाओं की चर्चा की थी। हमने देखा था कि पदार्थ तीन अवस्थाओं में पाया जाता है, ठोस, द्रव और गैस। इसके बाद हमने ठोस अवस्था की चर्चा की थी और हमने ठोस पदार्थों के गुण देखे थे। यह गुण थे कि ठोस पदार्थों का निश्चित आकार होता है, उनकी स्पष्ट सीमाएँ होती हैं, उनका स्थिर आयतन होता है, ठोस पदार्थों में नगण्य संपीड्यता होती है, ठोस पदार्थ कठोर होते हैं, वह टूट सकते हैं, वह आसानी से विकृत नहीं होते और ठोस पदार्थों के कणों के बीच में अधिकतम आकर्षण बल होता है। इसके बाद हमने द्रव पदार्थों की चर्चा की थी, जहाँ हमने देखा था कि कणों के बीच में रिक्त स्थान कम होते हैं, उनको जिस बर्तन में रखा जाता है वह उसका आकार ले लेते हैं, द्रव पदार्थों का स्थिर आयतन होता है, उनमें साधारण संपीड्यता होती है, द्रव पदार्थों के कणों के बीच में आकर्षण बल कम होता है और वह बह सकते हैं। इसके बाद हमने गैस अवस्था की चर्चा करी थी, जहाँ हमने देखा था कि गैसों का कोई आकार नहीं होता, उनकी कोई स्पष्ट सीमाएँ नहीं होती, उनमें अधिकतम संपीड्यता होती है, उनमें कणों के बीच में न्यूनतम आकर्षण बल होता है, वह बह सकते हैं और कणों के बीच में अधिकतम रिक्त स्थान होते हैं। इसके बाद हमने अवस्था में बदलाव की चर्चा की थी, जहाँ हमने देखा था कि संघनन मतलब गैस से द्रव में आना, वाष्पीकरण मतलब द्रव से गैस में जाना, संगलन मतलब ठोस से द्रव में आना, जमना मतलब द्रव से ठोस में जाना, ऊर्ध्वपातन मतलब ठोस से गैस में जाना और निक्षेपण मतलब गैस से ठोस में जाना।
इसके बाद हमने वाष्पीकरण की चर्चा की थी, जहाँ हमने देखा था कि वाष्पीकरण वह प्रक्रिया है जहाँ पे कोई द्रव गैस में बदलता है। यह प्रक्रिया क्वथनांक के नीचे होती है। यह एक सतही प्रक्रिया है, मतलब कि द्रव पदार्थ के कण सतह से हवा में चले जाते हैं। वायु की गति बढ़ने पर वाष्पीकरण की दर बढ़ जाती है। जितना ज़्यादा सतह क्षेत्र होता है, उतनी ज़्यादा वाष्पीकरण की दर होती है। इसमें हमको अलग से ऊष्मा प्रदान नहीं करनी पड़ती है। और इसका एक उदाहरण है कि हम जब कपड़ों को बाहर सूखने के लिए टांगते हैं तो कुछ देर बाद वह सूख जाते हैं, क्योंकि उनमें मौजूद सारा जल वाष्पित हो जाता है। हमें आशा है कि आपको यह पाठ समझ में आ गया होगा। इस पाठ के किसी भी भाग में कोई संदेह हो तो अपने टीचर से ज़रूर पूछें। धन्यवाद। रिकॉल टेस्ट। पढ़ाए गए विषय पर अब एक छोटा सा टेस्ट लिया जाएगा। अपनी किताब को बंद कर लें और कॉपी को एक नए पेज पर खोल लें। स्क्रीन पर अभी कुछ सवाल दिखाए जाएँगे। इन सवालों के केवल उत्तर आपको अपनी कॉपी में लिखने हैं। यह एक क्लास टेस्ट है और आपको आपस में बातचीत नहीं करनी है। तैयार हो जाइए। चलिए अब सवाल देखते हैं। पहला सवाल, वाष्पीकरण से डैश उत्पन्न होती है, ठंडक या गर्मी? दूसरा सवाल, वाष्पीकरण की दर निम्नलिखित कारकों पर निर्भर करती है, डैश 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 और डैश। समय समाप्त। हमें आशा है कि आपने सारे उत्तर लिख लिए होंगे। अपने सहपाठियों से अपनी कॉपियों की अदला बदली कर लें। अब सभी सवालों के उत्तर दिखाए जाएँगे। आपको अपने सहपाठी की कॉपी चेक करनी है। सही जवाब के लिए एक अंक दें, गलत जवाब के लिए शून्य अंक दें और अंत में टोटल अंक लिख दें। पहला सवाल, वाष्पीकरण से ठंडक उत्पन्न होती है। दूसरा सवाल, वाष्पीकरण की दर निम्नलिखित कारकों पर निर्भर करती है, सतह का क्षेत्रफल, तापमान, आर्द्रता और वायु की गति। इनमें से किसी भी सवाल में अगर आपको कोई संदेह हो तो अपना हाथ उठाएँ। अपने सहपाठी से अपनी कॉपी वापस लेकर अपने अंक देख लें। टीचर के अंक पूछने पर अपना हाथ उठाएँ।
कॉन्सेप्ट टेस्ट। पढ़ाए गए विषय पर अब कुछ क्विज लिए जाएँगे। अपनी किताब बंद कर लें। स्क्रीन पर अभी एक सवाल दिखाया जाएगा। इस सवाल के चार विकल्प होंगे। आपको इन चार विकल्पों में से अपना उत्तर चुनना है। ध्यान रहे कि आप किसी से बात ना करें और अपना उत्तर अपने पास ही रखें। तैयार हो जाइए। गर्मियों में घड़े या मटके में रखा पानी ठंडा कैसे हो जाता है? ए, मटका ठंडा होता है और पानी को ठंडा कर देता है। बी, किसी रासायनिक प्रक्रिया के कारण। सी, पानी ठंडा नहीं होता, हमको बस ऐसा लगता है। या डी, मटके की सतह पर छोटे छिद्रों से वाष्पीकरण की वजह से। सोचने का समय समाप्त। जब हम आपसे पूछें तो अपने उत्तर के लिए वोट दें। अपना हाथ उठाएँ और दिखाएँ। आपको अपनी संकल्प किताब के पीछे कॉन्सेप्ट टेस्ट के वोटिंग कार्ड्स मिलेंगे। अगर आपका उत्तर ए है तो ए का कार्ड दिखाएँ, बी है तो बी का कार्ड दिखाएँ, सी है तो सी का कार्ड और डी है तो डी का कार्ड। अगर आपके पास ये वोटिंग कार्ड्स नहीं हैं तो ए के लिए वन, बी के लिए टू, सी के लिए थ्री और डी के लिए फोर दिखाएँ। सबको एक ही समय पे वोट करना है। अपना ही उत्तर बताएँ, आपको चर्चा करके अपना उत्तर बदलने का वक्त बाद में दिया जाएगा। तैयार हो जाइए। तीन, दो, एक, वोट। अब अपने दोस्तों के साथ सवाल पर चर्चा करने के लिए दो मिनट का समय लें। अपने मित्रों का उत्तर पूछें। यदि अलग है तो पूछें क्यों, यदि समान है तो चर्चा करें कि कैसे। चर्चा करें। चर्चा का समय समाप्त। अपने नए उत्तर के लिए वोट करें। तैयार हो जाइए। तीन, दो, एक, वोट। आइए अब हम इसका उत्तर देखते हैं। इसका उत्तर है डी, मटके की सतह पर छोटे छिद्रों से वाष्पीकरण की वजह से। हमने पढ़ा था कि वाष्पीकरण तरल पदार्थों की सतह से निकलने वाले कणों के कारण होता है और निकलने के लिए कणों को अतिरिक्त ऊर्जा की आवश्यकता होती है।
यह ऊर्जा आसपास से आती है। चूँकि ऊर्जा चारों ओर से कणों द्वारा ली जाती है, इसलिए वातावरण ठंडा हो जाता है। इसलिए हम कह सकते हैं कि वाष्पीकरण से शीतलता होती है। घड़े की सतह पर जो छोटे छिद्र होते हैं, उनसे थोड़ा थोड़ा पानी निकलता रहता है और वह वाष्पीकृत होता रहता है, जिसकी वजह से घड़े के अंदर का पानी ठंडा हो जाता है। इसलिए उसका उत्तर है डी। कॉन्सेप्ट टेस्ट। पढ़ाए गए विषय पर अब कुछ क्विज लिए जाएँगे। अपनी किताब बंद कर लें। स्क्रीन पर अभी एक सवाल दिखाया जाएगा। इस सवाल के चार विकल्प होंगे। आपको इन चार विकल्पों में से अपना उत्तर चुनना है। ध्यान रहे कि आप किसी से बात ना करें और अपना उत्तर अपने पास ही रखें। तैयार हो जाइए। गर्मियों में हमें किस तरह के कपड़े पहनने चाहिए? ए सूती, बी ऊनी, सी रेशम या डी सिंथेटिक? सोचने का समय समाप्त। जब हम आपसे पूछें तो अपने उत्तर के लिए वोट दें। अपना हाथ उठाएँ और दिखाएँ। आपको अपनी संकल्प किताब के पीछे कॉन्सेप्ट टेस्ट के वोटिंग कार्ड्स मिलेंगे। अगर आपका उत्तर ए है तो ए का कार्ड दिखाएँ, बी है तो बी का कार्ड दिखाएँ, सी है तो सी का कार्ड और डी है तो डी का कार्ड। अगर आपके पास ये वोटिंग कार्ड्स नहीं हैं तो ए के लिए वन, बी के लिए टू, सी के लिए थ्री और डी के लिए फोर दिखाएँ। सबको एक ही समय पे वोट करना है। अपना ही उत्तर बताएँ, आपको चर्चा करके अपना उत्तर बदलने का वक्त बाद में दिया जाएगा। तैयार हो जाइए। तीन, दो, एक, वोट। अब अपने दोस्तों के साथ सवाल पर चर्चा करने के लिए दो मिनट का समय लें। अपने मित्रों का उत्तर पूछें। यदि अलग है तो पूछें क्यों, यदि समान है तो चर्चा करें कि कैसे। चर्चा करें। चर्चा का समय समाप्त। अपने नए उत्तर के लिए वोट करें। तैयार हो जाइए। तीन, दो, एक, वोट। आइए अब हम इसका उत्तर देखते हैं।
इसका उत्तर है ए, सूती। हमने सीखा था कि वाष्पीकरण के कारण शीतलता होती है। जब हम गर्मियों में पसीना बहाते हैं तो हमारे कपड़ों में रुई हमारे पसीने को सोखती रहती है और उसे वातावरण में वाष्पित होने देती है। हमारे पसीने के निरंतर वाष्पीकरण होने के कारण सूती कपड़ा शीतलता प्रदान करता है। प्रश्न में अन्य विकल्प ऊनी, रेशम और सिंथेटिक हमारे पसीनों को उतने अच्छे से नहीं सोख पाते हैं जितना सूती कपड़ा सोखता है। इसलिए हमें गर्मियों में सूती कपड़े पहनने चाहिए। इसलिए इसका उत्तर है ए, सूती। नमस्कार। क्या आपने कभी सोचा है कि हम किस चीज़ से बने हैं? हम जब पैदा हुए थे तो छोटे थे, पर अब बड़े कैसे हो गए हैं और आगे जाके और बड़े कैसे हो जाएँगे? हमारे शरीर में अलग-अलग प्रकार की चीजें हैं, जैसे कि त्वचा, बाल, नाखून, रक्त, हृदय, फेफड़े। ये अलग-अलग चीजें क्यों हैं? इन सब सवालों का जवाब ढूँढने के लिए रॉबर्ट हुक नाम के एक वैज्ञानिक ने आज से साढ़े तीन सौ साल पहले पेड़ के तने की छाल का अध्ययन किया। रॉबर्ट हुक ने माइक्रोस्कोप यानी कि सूक्ष्मदर्शी नाम के एक यंत्र का इस्तेमाल किया, जिसको बहुत छोटी चीजें देखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। रॉबर्ट ने जब पेड़ की तने की छाल को माइक्रोस्कोप से देखा तो पाया कि उसमें एक ही आकार के बहुत सारे खाने बने हुए हैं। इन खानों को देख के उनको छोटे-छोटे कमरों की याद आ गई। अंग्रेजी में इन छोटे कमरों को जो कहा जाता है, उन्होंने इन छोटे खानों को वही नाम दे दिया, सेल। सेल, जिसे हम कोशिका कहेंगे, का जब और अध्ययन किया गया तो पाया गया कि हमारे चारों ओर सभी जीव जंतु कोशिकाओं से बने हुए हैं। इंसान, जानवर, पेड़ पौधे, छोटे और बड़े कीड़े, ये सभी कोशिकाओं से बने हुए हैं। इसी वजह से कोशिका को जीवन की मौलिक इकाई यानी कि फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ कहा जाता है। इस पाठ में हम कोशिका का गहराई से अध्ययन करेंगे। हम पढ़ेंगे कि एक कोशिका के अंदर क्या-क्या होता है और किस तरह से कोशिका वो सारी प्रतिक्रियाएं करती है जिसकी वजह से वो सभी जीवों को बनाती है। हम देखेंगे कि एक कोशिका स्वयं किन हिस्सों से बनी होती है और ये हिस्से कोशिका को उसके काम करने में कैसे सहायता करते हैं। आइए देखते हैं।
हेलो बच्चों, आज हम कोशिका या सेल के बारे में पढ़ेंगे। जैसे कि घर ईंटों से मिलकर बना होता है, उसी प्रकार हमारा शरीर कोशिकाओं से मिलकर बना होता है। तो कोशिकाएँ हमारे शरीर के निर्माण ब्लॉक हैं। तो हम कह सकते हैं इमारतों में ईंट तथा जीवों के शरीर में कोशिकाएँ दोनों ही संरचना का मूलभूत आधार है। परंतु वास्तव में कोशिका है क्या? 1665 में रॉबर्ट हुक ने एक काग के टुकड़े या स्लाइस ऑफ़ कॉर्क को सूक्ष्मदर्शी के नीचे रखा, जो कि उसने स्वयं बनाया था। काग पेड़ की छाल या बार्क ऑफ़ ट्री का एक भाग होता है। उसने देखा कि वो छोटे छोटे इकाई बॉक्सों से मिलकर बना था। प्रत्येक बक्सा एक दीवार द्वारा अन्य बक्से से अलग था। उसने प्रत्येक बक्से को कोशिका या सेल कहा। हुक द्वारा काग पर किए गए शोध से जो बक्से या कोशिकाएँ पाई गईं, वह सब मृत कोशिकाएँ या डेड सेल्स थीं। कोशिकाओं की यह खोजन आकस्मिक या एक्सीडेंटल थी। बाद में वैज्ञानिकों ने यह पाया कि सभी जीव सूक्ष्म छोटी इकाई से मिलकर बने होते हैं। इन्हें ही हम कोशिका या सेल कहते हैं। एक कोशिकीय जीव जैसे अमीबा से लेकर बड़ी सी ब्लू व्हेल तक प्रत्येक जीव कोशिका से मिलकर बना है। प्रत्येक जीव में कोशिकाओं की संख्या समान नहीं होती। बहुत से जंतु सिर्फ़ छोटी कोशिकाओं से मिलकर ही बने होते हैं, जैसे कि बैक्टीरियम। उनमें से कुछ इतने छोटे होते हैं, जैसे मीटर का मिलियनवा भाग। दूसरी ओर एक चूहे में करोड़ से भी ज़्यादा कोशिकाएँ हो सकती हैं। One billion equal to one thousand million. आप जानते हैं, मानव शरीर में ट्रिलियन कोशिकाएँ होती हैं। One trillion equal to one thousand billion. क्या सभी जंतुओं की कोशिकाओं का आकार तथा बनावट समान होती है? नहीं। आश्चर्यजनक है, परंतु सत्य है। मुर्गी का अंडा एक कोशिका को प्रदर्शित करता है और यह इतना बड़ा होता है कि नग्न आँखों से भी देखा जा सकता है। पीले भाग के बाहर सफ़ेद भाग सफ़ेद भाग एल्ब्यूमिन है, जो कि उबलने पर जम जाता है। पीला भाग यॉल्क है। ये एक कोशिका का भाग है। इस कोशिका को बिना किसी सूक्ष्म यंत्र या मैग्नीफाइंग डिवाइस के भी देखा जा सकता है। सभी कोशिकाओं का आकार समान नहीं होता। सबसे छोटी कोशिका 0.1 से 0.5 माइक्रोमीटर की होती है, जो कि बैक्टीरिया में होती है। यदि हम मीटर को मिलियन समान भागों में बांटेंगे तो उसका एक भाग माइक्रोमीटर है। तो कल्पना कीजिए, बैक्टीरियम कितना छोटा होगा।
दूसरी ओर एक शुतुरमुर्ग का अंडा 170 मिलीमीटर इंटू 130 मिलीमीटर तक बड़ा हो सकता है। सिर्फ़ नंबर और आकार ही नहीं, कोशिकाओं की बनावट भी अलग अलग होती है। लाल रक्त कोशिकाएँ बनावट में गोलाकार होती हैं। कुछ कोशिकाएँ धुरा या स्पिंडल जैसी होती हैं, जो कि दोनों किनारों पर होता है। जैसे कि हमारी मांसपेशियों की कोशिकाएँ। कुछ कोशिकाएँ तार जितनी लंबी भी हो सकती हैं, जैसे कि हमारी नसों की कोशिकाएँ। तंत्रिका कोशिकाएँ या नर्व सेल्स या न्यूरॉन मिलकर हमारा तंत्रिका तंत्र यानी नर्वस सिस्टम बनाते हैं। मानव शरीर में तंत्रिका कोशिका दो फीट से भी अधिक लंबी हो सकती है। कुछ कोशिकाओं की विशेष बनावट नहीं होती और वह अमीबा की तरह अपनी बनावट बदल सकते हैं। ये एक कोशिका से बने होते हैं तथा भोजन के शिकार के लिए ये गतिविधि करते हैं। डब्ल्यूबीसी कोशिकाएँ जो हमारे शरीर में है, उनका कोई विशेष आकार नहीं होता, परंतु जब डब्ल्यूबीसी ही एक कोशिका होती है, अमीबा एक संपूर्ण अंगक है जो कि स्वतंत्र रूप से अस्तित्व में रह सकता है। विभिन्न कोशिकाएँ विभिन्न प्रकार के कार्य करती हैं। जब एक प्रकार की कोशिकाओं का समूह कोई विशेष कार्य करता है, उस समूह को ऊतक या टिश्यू कहते हैं। जैसे मांसपेशियों की कोशिकाएँ समूह में मांसपेशी ऊतक बनता है, जो कि हमारे शरीर को गति करने में सहायता करता है। हमारे शरीर के विभिन्न अंग विभिन्न ऊतकों से मिलकर बने होते हैं और विभिन्न अंग मिलकर एक तंत्र बनाते हैं किसी एक कार्य को करने के लिए, जैसे कि पाचन तंत्र विभिन्न अंगों से मिलकर बना होता है, जैसे पेट या स्टमक, छोटी आंत या स्मॉल इंटेस्टाइन, बड़ी आंत यानी लार्ज इंटेस्टाइन तथा ये भोजन का अवशोषण तथा पाचन तंत्र की देखरेख करता है। तो समूह में कोशिकाएँ ऊतक बनाती हैं। ऊतकों का समूह अंगों या ऑर्गन्स का निर्माण करता है। विभिन्न अंग मिलकर तंत्र का निर्माण करते हैं, जैसे पाचन तंत्र, तंत्रिका तंत्र आदि। अब आपने कोशिका के बारे में बहुत कुछ समझ लिया, जो कि हमारे शरीर की संरचनात्मक इकाई या स्ट्रक्चरल यूनिट है। अब तक के लिए इतना पर्याप्त है। Bye bye.
क्या आपने कभी घर देखा है? अगर आप घर पर ध्यान दें तो पाएँगे बहुत सारे ईंट साथ मिलकर उस घर को बनाते हैं। इसी प्रकार धरती के सारे जीव जंतु छोटे छोटे खानों से मिलकर बने हैं, जिन्हें कहा जाता है कोशिकाएँ। कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने 1665 में की थी।
वह पेड़ की छाल से एक कॉर्क के पतले टुकड़े का अध्ययन कर रहे थे। जब उन्होंने एक स्वनिर्मित सूक्ष्मदर्शी से कॉर्क के टुकड़े को देखा तो उन्हें मधुमक्खी के छत्ते जैसी संरचना दिखी। और लैटिन शब्द कोशिका का संदर्भ लेकर, जिसका अर्थ छोटा कमरा होता है, उन्होंने इसे नाम दिया। कृपया इसे अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए। चलिए अब हम कोशिका देखते हैं। प्याज की झिल्ली लीजिए। अब सूक्ष्मदर्शी लीजिए। सूक्ष्मदर्शी ऐसा यंत्र है जिसे सूक्ष्म वस्तु देखने के लिए उपयोग में लाया जाता है। अब सूक्ष्मदर्शी की सहायता से हम प्याज की झिल्ली की स्लाइड को देखेंगे। तो हमने क्या देखा? हमने देखा कि कुछ छोटी संरचनाएँ हैं जो एक समान है और उनके आकार से इनका कोई संबंध नहीं है। इन्हीं संरचनाओं को कोशिका कहते हैं। और हमने यह भी पढ़ा है कि सभी जीव जंतु कोशिकाओं से बने होते हैं। क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि हमने और रॉबर्ट हुक ने कोशिका को देखने के लिए सूक्ष्मदर्शी का प्रयोग क्यों किया? वीडियो को रोक दें और अपने दोस्तों के साथ चर्चा करें। चूँकि अधिकांश कोशिकाएँ आकार में छोटी होती है, इसलिए हमें और रॉबर्ट हुक को उन्हें देखने के लिए सूक्ष्मदर्शी का उपयोग करना पड़ा। उदाहरण के तौर पर, यदि हम नग्न आँखों से अपना हाथ देखते हैं तो हम किसी भी कोशिका को नहीं देख पाएँगे। जिस प्रकार कोई घर काफ़ी ईंटों से मिलकर बना होता है, इसी प्रकार प्रत्येक जीव जंतु कोशिका से मिलकर बने होते हैं, जो जीवन की मूलभूत इकाई है। कृपया इसे कॉपी में नोट कर लें। कोशिकाओं की संख्या के आधार पर जंतु दो प्रकार के होते हैं, एक कोशिकीय जंतु और बहुकोशिकीय जंतु। अब सवाल ये आता है, क्या प्रत्येक बहुकोशिकीय जीव कभी एकल कोशिक जीव था? यदि हाँ तो कैसे? वीडियो को रोकें और चर्चा करें। हाँ, प्रत्येक बहुकोशिकीय जीव कभी एकल कोशिक जीव था, क्योंकि प्रत्येक कोशिका स्वयं को विभाजित कर सकती है और अपनी ही तरह का कोशिका उत्पादन करने की क्षमता रखती है। इसी प्रकार सभी कोशिकाएँ अपने से पहले से मौजूद कोशिकाओं से आई है।
एक कोशिकीय तथा बहुकोशिकीय जीवों के कुछ उदाहरण। एक कोशिकीय जीव के उदाहरण है क्लैमिडोमोनास पैरामीशियम बैक्टीरिया। बहुकोशिकीय जीव के उदाहरण है फंजाई, पौधे, जानवर इत्यादि। कृपया इसे अपनी कॉपी में नोट कर लें। मानव शरीर के विभिन्न कोशिकाओं को समझने के लिए मानव शरीर के विभिन्न अंगों को समझते हैं, जो विशेष काम करने के लिए समर्पित होते हैं। उदाहरण के लिए, हृदय रुधिर को पंप करता है, आमाशय भोजन का पाचन करता है। कुछ इसी प्रकार मानव शरीर भी विभिन्न प्रकार की कोशिकाओं से बना होता है, जो विभिन्न प्रकार के कार्य करते हैं। जैसे कि लाल रुधिर कोशिकाएँ शरीर में ऑक्सीजन ले जाता है, शुक्राणु प्रजनन के लिए उपयोग में आता है, तंत्रिका कोशिका उद्दीपन से संवेदी सूचनाएँ वहन करती है। कृपया इसे अपनी कॉपी में नोट कर लें। कोशिकाओं की आकृति तथा आकार उनके विशिष्ट कार्यों के अनुरूप होते हैं। उदाहरण के तौर पर शुक्राणु का आकार एक रॉकेट जैसा होता है, क्योंकि इसे जल्द से जल्द निषेचन के लिए अंडे तक पहुँचना होता है। कृपया इसे भी अपनी कॉपी में नोट कर लें। कुछ कोशिकाओं का आकार स्थिर होता है और कुछ का आकार बदलता रहता है। इसे भी अपनी कॉपी में लिख लें। जैसे कि हमने देखा है, घर में कुछ बुनियादी संरचना होती है, जिसके बिना कोई घर नहीं बनाया जाता है, जैसे कि दीवारें, खिड़कियाँ, दरवाजे इत्यादि। इसी प्रकार कोशिकाओं में भी कुछ बुनियादी संरचनाएँ होती हैं, जिसका हम अवलोकन कर सकते हैं, जो है प्लाज्मा मेम्ब्रेन, जिसे प्लाज्मा झिल्ली कहा जाता है, कोशिका द्रव्य और केंद्रक। इससे समझ सकते हैं कि इस दुनिया में हर कोशिका के पास तीन गुण दिखाई देते हैं, कोशिका द्रव्य, प्लाज्मा झिल्ली तथा केंद्रक। कृपया इसे अपनी कॉपी में नोट कर लें। यह तीन संरचनाएँ कोशिका की रचना का आधार है। सभी कोशिकाओं में कोशिकांग होते हैं। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि उसका कार्य क्या है या वो किस जीव में पाई जाती है। इसे भी अपनी कॉपी में नोट कर लें।
अब कक्षा में कुछ प्रश्न करेंगे। एनसीईआरटी के अभ्यास पृष्ठ संख्या 59 से क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर दो करें और आप अपनी संकल्प साइंस वर्कबुक से अभ्यास 9B05.1 से क्वेश्चन नंबर फोर, फाइव और सिक्स करें।
हेलो बच्चों, आज हम कोशिकाओं के बारे में पढ़ेंगे। हम पहले से ही जानते हैं कि कोशिकाएँ अलग-अलग प्रकार और आकार की हो सकती हैं, जैसे कि गोल कोशिकाएँ, प्लेट जैसी कोशिकाएँ, लंबे धागे जैसी कोशिकाएँ, रॉड जैसी कोशिकाएँ। कोशिकाएँ न केवल जीवों का शरीर बनाती हैं, बल्कि ये उनकी प्रकारी इकाई यानी फंक्शनल यूनिट भी होती हैं। मतलब कि हर कोशिका का अपना व्यवहार है। हम कह सकते हैं कि कोशिकाओं का जीवन काल भी होता है। वे पैदा होती हैं, बढ़ती हैं और मर जाती हैं। अब हम कोशिका यानी सेल को और जानेंगे। एक जीवित कोशिका एक छोटी जेली की तरह होती है, जिसके ऊपर कई परत हो। वो परत कोशिका झिल्ली या सेल मेम्ब्रेन होती है। कोशिका के अंदर जेली जैसा भाग कोशिका द्रव्य यानी साइटोप्लाज्म कहते हैं उसे। कोशिका झिल्ली यानी सेल मेम्ब्रेन उसको बाकी कोशिकाओं से अलग करती है और वह यह भी नियंत्रित करती है कि क्या उसके अंदर आता है और क्या बाहर जाता है। कोशिका द्रव्य यानी साइटोप्लाज्म के अंदर एक सघन मतलब डेंस गोल या लगभग गोल भाग होता है, जिसे न्यूक्लियस कहते हैं। यह सामान्यतः गोल होता है और कोशिका के बीच में होता है। न्यूक्लियस साइटोप्लाज्म से एक खाल की मदद से हटा होता है, जिसे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कहते हैं। न्यूक्लियस कोशिका का एक बहुत अहम भाग होता है और लगभग सभी जीवित कोशिकाओं में पाया जाता है। रॉबर्ट ब्राउन ने 18वीं शताब्दी में अलग-अलग कोशिकाओं में न्यूक्लियस की खोज की थी। देखिए, यह प्याज के छिलके का सूक्ष्म दृश्य यानी माइक्रोस्कोपिक व्यू है। हर कोशिका में एक कोशिका द्रव्य यानी साइटोप्लाज्म, गोल न्यूक्लियस और कोशिका झिल्ली या सेल मेम्ब्रेन होती है। सेल मेम्ब्रेन कोशिका को आकार देती है। जैसे हमारे शरीर में कई अंग हैं जो अलग-अलग काम करते हैं, उसी प्रकार कोशिका में भी कई अंग होते हैं जो अलग-अलग काम करते हैं। इन्हें कोशिकांग यानी ऑर्गेनल्स कहते हैं। हर कोशिकांग मतलब ऑर्गेनल का एक या उससे ज्यादा विशेष काम होता है। जैसे कि एक कोशिकांग है माइटोकॉन्ड्रियन, जिसको बहुवचन में माइटोकॉन्ड्रिया कहते हैं। इसे कोशिका का ऊर्जा घर मतलब कि पावर हाउस कहते हैं। यह कोशिका के चयापचय कार्यों या कहें मेटाबॉलिक फंक्शंस में भाग लेता है और खाने से ऊर्जा पैदा करता है।
एक और कोशिका यानी ऑर्गेनल की बात करते हैं, राइबोसोम। ये प्रोटीन उत्पन्न करता है। कोशिकाओं में कई ऑर्गेनल्स यानी कोशिकांग होते हैं और सबका कार्य अलग होता है। कभी-कभी हम कोशिका में खाली जगह देखते हैं, जैसे कि वहाँ वैक्यूम हो। उस बनावट को वैक्यूल कहते हैं। कुछ कोशिकाओं में कई छोटे-छोटे वैक्यूल होते हैं। बहुत से पौधों की कोशिकाओं में भी वैक्यूल पाए जाते हैं। ये असल में सामान जमा करने वाले बुलबुले होते हैं, जो कूड़ा, पोषक तत्व आदि कुछ भी जमा कर सकते हैं। तो कोशिकाएँ यानी सेल्स होते तो बहुत छोटे हैं, पर काफ़ी अद्भुत होते हैं। कोशिकाओं और उनके अंगों के बारे में बस यही था। Bye bye.
पहला प्रश्न, चलिए अब इसके विकल्प देखें। आइए अब इसका सही उत्तर जानें। इसका सही उत्तर है बी। जब रॉबर्ट हुक ने पौधे के कॉर्क की स्लाइड में देखा तो उसने मधुमक्खी के छत्ते जैसी संरचना को देखा, जिसे उसने सेल कहा था। दूसरा प्रश्न, चलिए इसके विकल्प देखें। आइए इसका सही उत्तर जानें। इसका सही उत्तर है बी। प्रत्येक जीव बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर बना होता है, क्योंकि हर जीव जीवन की छोटी और मूलभूत इकाई कोशिका से बनी होती है। ए विकल्प नहीं है क्योंकि कोई जीव कोशिका के अंदर नहीं रहता है और हम जानते हैं कि कोशिका जीवन की मूलभूत इकाई है। सी विकल्प भी सही नहीं है क्योंकि कुछ जीव एक कोशिकीय भी होते हैं और केवल एक कोशिका से बने होते हैं। जैसे हमारे घर में दीवारें होती हैं, उसी प्रकार हर कोशिका के पास एक झिल्ली होती है, जिसे कोशिका झिल्ली या प्लाज्मा झिल्ली कहते हैं। प्लाज्मा झिल्ली अणुओं से मिलकर बने होते हैं, जो है लिपिड और प्रोटीन।
आप सभी ने स्कूल गेट पर चौकीदार को तो देखा ही होगा, जो सिर्फ़ चुनिंदा लोगों को ही स्कूल के अंदर जाने देते हैं। इसी प्रकार कोशिका झिल्ली चुनिंदा होती है। यह सिर्फ़ चुनिंदा पदार्थों को ही अंदर एवं बाहर जाने देती है, इसलिए इसे वर्णात्मक पराग्य झिल्ली कहते हैं। कृपया इसे अपनी कॉपी में नोट कर लें। जैसे हम अपना मुँह खोलते हैं और भोजन लेते हैं, इसी प्रकार प्लाज्मा झिल्ली का लचीलापन कोशिका को ऐसा करने के लिए अनुमति देता है। उदाहरण के तौर पर अमीबा।
प्लाज्मा झिल्ली, जिसे कोशिका झिल्ली भी कहते हैं, कोशिका की वो बाहरी झिल्ली होती है जो प्रोटोप्लाज्म को बाहरी वातावरण से अलग करती है। यानी ये रचनात्मक रोध है जो कोशिका के पदार्थ की सुरक्षा करता है। ये कोशिका को एक निश्चित आकृति भी देता है, क्योंकि प्रोटोप्लाज्म जेली जैसा होता है ये। हम पहले से ही जानते हैं कि प्लाज्मा झिल्ली के वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली या सेलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन कहते हैं, क्योंकि यही झिल्ली तय करती है कि कौन से पदार्थ कोशिका में दाखिल होंगे और कौन से पदार्थ बाहर निकलेंगे। कुछ कोशिकाओं में प्लाज्मा झिल्ली विशेष मिनरल्स अवशोषित करने और मुक्त करने के लिए परिवर्तित हो जाती है, जैसे कि छोटी आंत में विली न्यूट्रिएंट्स अवशोषित करती है। अगर आपको याद न हो तो आंत की विली छोटी उंगली जैसी आकृति होती है, जो छोटी आंत की दीवारों से उभरती है। अमीबा को उसका खाना कैसे मिलता है? प्लाज्मा झिल्ली का लचीलापन कोशिका को बाहरी वातावरण से एंडोसाइटोसिस द्वारा खाना और अन्य पदार्थ निगलने में मदद करता है। यानी एंडोसाइटोसिस वो प्रक्रिया है जिसमें एक पदार्थ बिना कोशिका की झिल्ली से पार हुए कोशिका में प्रवेश पा लेता है। कोशिका झिल्ली सिर्फ़ एक झिल्ली से ज़्यादा शानदार है। किसी किसी जगह पर कोशिका झिल्ली में दो अगल बगल वाली कोशिकाओं के बीच रास्ते बन जाते हैं, जिससे पदार्थ का आदान प्रदान हो सके। इन रास्तों को प्लाज्मोडेस्माटा कहते हैं। ये पौधों की कोशिकाओं में पाए जाते हैं। प्लाज्मा झिल्ली की सतह पर विशेष पदार्थ होते हैं, जो मान्यता केंद्रों और संलग्न के बिंदुओं के तौर पर काम करते हैं। ये बिंदु तंतु के बनने, अनजान पदार्थ का फ़र्क पहचानने और माइक्रोब्स के खिलाफ सुरक्षा देने में मदद करते हैं। अब आप समझ गए होंगे कि कोशिका झिल्ली कोशिका के लिए कितना ज़रूरी हिस्सा है। प्लाज्मा झिल्ली के बारे में आप सब जान चुके हैं।
तो हमने पढ़ा कि कोशिका झिल्ली सिर्फ़ चुनिंदा पदार्थों को ही अपने द्वारा पारित होने देती है। चलिए देखते हैं कि प्लाज्मा झिल्ली में ये पदार्थ कैसे अंदर जाते हैं। CO2 एवं O2 जैसे पदार्थ जिस प्रक्रिया के माध्यम से प्लाज्मा झिल्ली में से जाते हैं, उसे विसरण कहते हैं। विसरण एक सहज प्रवृत्ति है जिसमें पदार्थों की गति उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर होती है। कृपया इसे भी अपनी कॉपी में नोट कर लें। अब सवाल यह आता है कि विसरण होता कैसे है। चलिए उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। जैसे हम ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, उसी प्रकार कोशिका भी यह क्रिया करती है। अगर कोशिका में भीतर O2 का स्तर CO2 के स्तर के मुकाबले ज़्यादा हो तो गति कुछ इस प्रकार होगी। उसी प्रकार अगर कोशिका में भीतर CO2 का स्तर O2 के स्तर के मुकाबले ज़्यादा हो तो गति कुछ इस प्रकार होगी। इसी तरह प्लाज्मा झिल्ली में पानी की गति भी पानी में घुली हुई सामग्री से प्रभावित होती है।
अगर कोई कुछ लजीज पका रहा है तो आपको कुछ मीटर दूर से ही उसकी खुशबू आ जाएगी, यानी वो खुशबू हवा में फैल जाती है। हम मच्छरों को भगाने के लिए इस तरह की कॉइल्स चलाते हैं। पहले तो आप अगर नज़दीक न खड़े हों तो आपको कॉइल के जलने की खुशबू नहीं आएगी, पर धीरे धीरे वो खुशबू पूरे कमरे में फैल जाएगी। कुछ मिनटों बाद आपको उसकी खुशबू कमरे के हर कोने तक आने लगेगी, यानी उसका धुआँ सब दिशाओं में फैल गया। अगर आप पानी के गिलास में स्याही की दो तीन बूंदें मिला दें तो देखेंगे किस तरह से स्याही पूरे पानी में बराबर फैल जाएगी। जो हमने यहाँ देखा, वो कहलाता है डिफ्यूजन या विसरण। विसरण में पदार्थ के अणु ज़्यादा सांद्रता से कम सांद्रता की ओर उस माध्यम जैसे हवा या पानी में बराबर से फैल जाते हैं। विसरण की वजह से ही खुशबू, गैस, धुआँ आसानी से हवा में फैल जाता है। इस प्रक्रिया की वजह से ही जब आप पानी में रंग मिलाते हैं तो वो बराबर से फैल जाता है। विसरण की वजह से ही जब आप गर्म पानी से भरे एक कप में चाय की पत्ती डालते हैं तो चाय का स्वाद पूरे पानी में अच्छे से फैल जाता है। पर विसरण इससे भी कहीं ज़्यादा ज़रूरी है। ऑक्सीजन से भरपूर हवा फेफड़ों के एल्वियोली में पहुँचती है, जहाँ बिना ऑक्सीजन वाला रक्त इन एयरबैग्स के आसपास धमनियों में प्रवाहित होता है। तो ऑक्सीजन रक्त में विसरित हो जाता है, क्योंकि ऑक्सीजन की सांद्रता हवा में ऑक्सीजन की सांद्रता के मुकाबले कम होती है।
विसरण की प्रक्रिया में बहुत से ज़रूरी आयंस, अणु, परमाणु, न्यूट्रिएंट्स आदि ज़्यादा सांद्रता वाले इलाके से कम सांद्रता वाले इलाके में गति करते हैं, इसलिए उनका इस्तेमाल अच्छे से हो पाता है। विसरण के बहुत से उदाहरण हमारे शरीर में ही देखने को मिल जाते हैं, इसलिए ये प्रक्रिया बहुत ज़रूरी है। अभी के लिए इतना ही। Bye bye.
पानी में क्या बदलाव आता है जब उसे रखा जाता है फ्रीजर में, सामान्य कमरे के तापमान पर या जलती हुई लौ पर? फ्रीजर के अंदर पानी बर्फ़ बन जाएगा। कमरे के तापमान पर रखने पर वह पानी ही रहेगा और पानी को जलती हुई लौ पर रखने पर भाप बन जाएगा। उसी प्रकार जब हम कोशिका को अलग अलग प्रकार के विलयन में रखेंगे, तब कोशिका विभिन्न प्रकार के व्यवहार दिखाएगा। चलिए देखते हैं। पहली स्थिति में कोशिका को अति परासरण दाबी विलयन में रखेंगे। यदि कोशिका के बाहर वाला विलयन अंदर के घोल से अधिक सांद्र है तो ऐसे विलयन को अति परासरण दाबी विलयन कहते हैं। इस स्थिति में जब पानी की सांद्रता कोशिका के भीतर विलयन के मुकाबले ज़्यादा होगी, तब कोशिका में परासरण द्वारा पानी की हानि होती है और वह संकुचित हो जाएँगे। परासरण में जल के अणु वर्णात्मक पराज्ञ झिल्ली द्वारा उच्च जल की सांद्रता से निम्न जल की सांद्रता की ओर जाते हैं। इसी प्रक्रिया को जीव द्रव्य कुंचन कहते हैं। कृपया इसे कॉपी में नोट कर लें। इस स्थिति में हमने कोशिका को उसी विलयन में रखा है। एक ऐसा विलयन जिसमें घुला हुआ पदार्थ और पानी एक समान है। इस स्थिति में क्योंकि सांद्रता में कोई परिवर्तन नहीं है, इसलिए पानी में कोई संचालन नहीं होगा। परिणाम स्वरूप कोशिका समान रहेगी। कृपया इसे भी अपनी कॉपी में लिख लें। तीसरी स्थिति में हम कोशिका को अल्प परासरण दाबी विलयन में रखेंगे। ऐसा विलयन जिसमें घुले पदार्थ की मात्रा पानी की मात्रा में कम होगा। इस स्थिति में पानी की मात्रा कोशिका के बाहर अधिक होगी। कोशिका परासरण द्वारा पानी प्राप्त करके फूल जाएगा। कृपया इसे अपनी कॉपी में लिख लें। इस प्रकार कोशिका निम्नलिखित विलयन में तीन प्रकार के प्रभाव दिखाएगी। कृपया इसे अपनी कॉपी में नोट कर लें।
क्या आपने कभी घर के दीवार के बाहर पेंट लगा हुआ देखा है? कभी आपने सोचा है हम ऐसा क्यों करते हैं? हम घर की दीवारों पर पेंट इसलिए लगाते हैं जिससे घर की दीवारों को बाहरी नुकसान से बचाया जा सके। पादप कोशिका के बाहर भी प्लाज्मा झिल्ली के अलावा कोशिका भित्ति भी होती है। पादप कोशिका भित्ति मुख्यतः सेलुलोज से बनी होती है। कोशिका भित्ति कवक तथा बैक्टीरिया में भी पाया जाता है। कृपया इसे कॉपी में नोट कर लें। जैसे हमारे शरीर में दिमाग शरीर के सारे कार्य नियंत्रित करता है, वैसे ही कोशिका के पास भी मस्तिष्क होता है, जिसे हम केंद्रक कहते हैं। केंद्रक कोशिका का मस्तिष्क होता है। यह केंद्रक झिल्ली से घिरा होता है, जिनमें छोटे छोटे छिद्र होते हैं, जो केंद्रक के अंदर का कोशिका द्रव्य केंद्रक के बाहर ले जाते हैं। जीवों में कोशिकीय जनन में यह महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इस प्रक्रिया में एक अकेली कोशिका विभाजित होकर दो नई कोशिकाएँ बनाती हैं। यह कोशिका की अन्य प्रकार की रासायनिक गतिविधियाँ भी निर्धारित करते हैं, जैसे कि कोशिका का जीवन और मृत्यु। कृपया इसे कॉपी में नोट कर लें। केंद्रक नीचे दिए गई महत्वपूर्ण संरचनाओं से बना होता है। केंद्रक में क्रोमोसोम होते हैं, जिनका आकार रॉड की तरह दिखता है, जिसे हम हिंदी में छड़ा आकार बोलते हैं। यह सिर्फ़ कोशिका विभाजन के समय ही दिखाई देते हैं। क्रोमोसोम डीएनए एवं प्रोटीन से बने होते हैं। कृपया इसे कॉपी में नोट कर लें। डीएनए डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल अणु के रूप में अगली संतति में जाते हैं। अणु में कोशिका के निर्माण व संगठन की सभी आवश्यक सूचनाएँ होती हैं। जी, इसे समझने के लिए आप अपने दोस्तों को देखें और अपने और उनके रंग रूप की तुलना करें। आप देखेंगे कि आप सब एक दूसरे से दिखने में काफ़ी अलग हैं, क्योंकि आपने अपना रंग रूप अपने माता पिता से प्राप्त किया है। इसलिए आप अपने माता पिता के समान दिखते हैं। डीएनए के क्रियात्मक खंड को जीन कहते हैं। अब जानते हैं कि क्रोमेटिन पदार्थ क्या होता है।
क्रोमेटिन पदार्थ धागे की तरह की रचनाओं की एक जाल का पिंड होता है। जब कभी भी कोशिका विभाजित होने वाली होती है, तब यह क्रोमोसोम में संगठित हो जाता है। कृपया इसे अपनी कॉपी में नोट कर लें। केंद्रक के आधार पर जंतुओं को दो भागों में बांटा गया है। प्रोकैरियोट कोशिकाओं में केंद्रक झिल्ली नहीं होती है। उदाहरण, बैक्टीरिया। यूकैरियोटिक जिन जीवों की कोशिकाओं में केंद्रक झिल्ली होती है, उन्हें यूकैरियोटिक कहते हैं, जैसे तांत्रिक कोशिका। कृपया इसे कॉपी में नोट कर लें। चलिए देखते हैं अभी तक हमने क्या पढ़ा। हमने जीन के बारे में पढ़ा। जीन सबसे छोटी इकाई होती है। हमने डीएनए के बारे में पढ़ा और हमने यह भी जाना कि क्रोमेटिन पदार्थ क्या होता है। हमने केंद्रक के बारे में भी पढ़ा और हमने कोशिका के बारे में पढ़ा। अब आप निम्नलिखित प्रश्न कीजिए।